दोस्तों, कान्हा के रसीले लवण और बाँस के जंगल, बाँस के मैदान और बीहड़ों ने लेखक श्री रुडयार्ड किपलिंग को उसके प्रसिद्ध उपन्यास द जंगल बुक लिखने की प्रेरणा प्रदान की। मध्य प्रदेश में kanha national park 1955 में अस्तित्व में आया और रे प्रोजेक्ट टाइगर के तहत 1974 में बनाए गए कान्हा टाइगर रिजर्व का मूल रूप है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में और आज इसी कड़ी में हम आपको लेकर चलेंगे kanha national park. Kanha Asia के सबसे सुरम्य और खूबसूरत वन्यजीव रिजर्वों में एक है और यहाँ की सबसे बड़ी विशेषता खुले घास के मैदान हैं, जहाँ काला हिरन, बारहसिंहा, सांभर और चीतल को एक साथ देखा जा सकता है। बारहसिंगा कठिन जमीनी परिस्थितियों में रहने वाला यह अद्वितीय जानवर टीक और बांसों के घिरे हुए विशाल घास के मैदानों के बीच बसे हुए हैं। बीस बाघों को नज़दीक से देखने के लिए पर्यटकों को हाथी की सवारी की सुविधा दी गई है। यहाँ लगभग 300 पक्षियों की प्रजाति है। पक्षियों की इन प्रजातियों में स्थानीय पक्षियों के अतिरिक्त सदियों में आने वाले प्रवासी पक्षी भी शामिल हैं। यह पार्क 1 अक्टूबर से 30 जून तक खुला रहता है। मानसून के दौरान यह पार्क बंद रहता है। यहाँ की अधिकतम तापमान लगभग 39 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 2 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। सर्दियों में यह इलाका बेहद ठंडा रहता है। दिसंबर और जनवरी में बारहसिंहा को अनुसार आप कान्हा पहुँचने के लिए इन मार्गों का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने जाना kanha national park के बारे में, तो अवश्य जाए, विजिट जरूर करें। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए creative girl.